नमस्कार, The Sanjay Show में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं संजय शर्मा। आज हम बात करेंगे दक्षिण के राज्यों में एक बार फिर हिंदी के खिलाफ माहौल बनाने के षड्यंत्र की। ये षड्यंत्र फिल्म के एक डायलॉग के जरिए सामने आया है, जिसका विरोध भी शुरू हो गया है। जाहिर है हिंदी भाषी राज्यों की पार्टियां इन दिनों साउथ में अपने पैर जमाने की कोशिश कर रही हैं। ऐसे में वहां हिंदी के खिलाफ माहौल बनाना लोकल राजनीतिक दलों की मजबूरी हो गई है। हिन्दुस्तान में राजनीति जो न कराए वो कम है। नेता यहाँ नफरत फैलाने से लेकर झाड़ू लगाने तक सब कुछ कर सकते हैं अगर वोट मिलता हो। आज़ादी के पहले से ये बीमारी इस देश में फैली हुई है और यही चीज़ें समाज में अक्सर दिखाई देती हैं। हम ये बात इसलिए कर रहे हैं क्योंकि इन दिनों prakash raj की फिल्म jai bhim के एक डायलॉग को लेकर विवाद शुरू हो गया है और इसके साथ राजनीति भी अब शुरू हो रही है। prakash raj एक बहुत ही मंजे हुए कलाकार, निर्माता, टीवी होस्ट हैं। साउथ इंडियन फिल्मों से आकर हिंदी फिल्मों में जगह बनाने में prakash raj सफल हुए हैं। उनसे पहले कमल हासन और रजनीकांत ही थे जो ऐसा कर पाए और हिंदी दर्शकों के बीच अपनी छाप छोड़ी। अब ये अलग बात है कि हिंदी बोलकर और हिंदी दर्शकों की भावनाओं को भुनाकर ये कलाकार आगे बढ़ गए और जब हिंदी को आगे बढ़ाने की बात आती है तो ये तुरंत पीछे हट जाते हैं। ट्विटर के इस दौर में भारतीय दर्शक हों या आम मतदाता, अक्सर दो गुटों में बटे नजर आते हैं। एक वो जो सत्ता के खिलाफ लिखता बोलता है, दूसरा वर्ग वो जो सत्ता के पक्ष में हर कदम का समर्थन करता है। इन्हीं गुटों में से सत्ता विरोधी गुट में prakash raj का नाम गिना जाता है। एक वर्ग के लिए वो अच्छे हैं तो दूसरा वर्ग उनकी नीयत पर सवाल उठाता रहता है। हाल में एक तमिल फिल्म jai bhim रिलीज हुई है। इसमें prakash raj मुख्य किरदार में हैं। फिल्म में actor prakash raj के थप्पड़ मारने वाले एक दृश्य ने ट्विटर बाजों के बीच हंगामा खड़ा कर दिया है। दृश्य ऐसा है कि prakash raj एक हिंदी बोल रहे व्यक्ति को थप्पड़ मारते हुए कहते हैं कि वो हिंदी की जगह तमिल में बात करे।
कहा जा रहा है कि इस फिल्म में prakash raj के किरदार को हिंदी भाषा से सख्त नफरत होती है। बस इसी दृश्य को लेकर हिंदी भाषी दर्शकों के बीच नाराजगी दिखाई दे रही है और ट्विटर वार शुरू हो गया है। उनके दो वर्ग बन गए हैं, या तो आप हिंदी प्रेमी हैं या फिर हिंदी विरोधी। ट्विटर पर फिल्म के इस सीन को लेकर हिंदी के अपमान का आरोप लगाया जा रहा है। मजे की बात यह है कि आजकल बीच का कोई मार्ग किसी भी पक्ष ने नहीं छोड़ा। काफी पहले वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर हमले के बाद अमेरिकी राष्ट्रपति जॉर्ज बुश ने कहा था कि दुनिया के देश अब या तो अमेरिका के साथ हैं या फिर अमेरिका के खिलाफ। बीच के लिए उन्होंने कोई जगह नहीं छोड़ी। अब भारतीय जनमानस में भी बीच की कोई जगह नहीं रही। इसके चलते पत्रकारों की भी मुसीबत हो जाती है। अब पत्रकारों को पक्ष या विपक्ष का माना जाने लगा है, जबकि पत्रकार मुद्दों के आधार पर कभी पक्ष के साथ हो सकता है तो कभी विपक्ष के साथ। खैर, बात यह है कि अब अगर आप prakash raj के साथ हैं तो हिंदी विरोधी और उनके खिलाफ हैं तो हिंदी के समर्थक। वैसे prakash raj ने एक इंटरव्यू में अभी-अभी ये स्वीकार किया है कि वे हिंदी को साउथ इंडियंस पर थोपने का विरोध करते हैं। अभी अलग बात है कि कौन थोप रहा है। फिल्म के डायलॉग का समर्थन करने वाले कह रहे हैं कि उस सीन में थप्पड़ खाने वाला कैरेक्टर हिंदी में बोलकर पुलिस से बच निकलने की कोशिश करता है। फिल्म के दूसरे कैरेक्टर prakash raj को उसकी चाल समझ आ जाती है और वो उसकी रणनीति को जानने के बाद उसे थप्पड़ मारते हैं और तमिल में बोलने के लिए कहते हैं। तमिल फिल्म निर्माता हिंदी भाषा के खिलाफ नहीं है, ऐसा कहा जा रहा है। दूसरी तरफ लोग फिल्म से इस सीन को ही हटाने की मांग कर रहे हैं। कई लोग मानते हैं कि इस सीन को फिल्म में डालने की जरूरत ही नहीं थी, ये जानबूझकर डाली गई ताकि हिंदी के खिलाफ साउथ इंडियन सेंटिमेंट्स को जारी रखा जा सके। वैसे पहली नज़र में ऐसा लगता है कि ये डायलॉग सीन की डिमांड है, पर हकीकत में ऐसा नहीं लगता। निर्देशक चाहते तो ये इसे हटा सकते थे, इसकी कोई ज़रूरत भी नहीं थी, पर यह जानबूझकर डायलॉग रखा गया है। ऐसा लगता है कि इस सीन के पीछे साउथ की राजनीति काम कर रही है। आपको ध्यान होगा, इन दिनों हिंदी भाषी क्षेत्र की माने जाने वाली पार्टी भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस पार्टी दोनों साउथ में अपने पैर पसार रही हैं। केरल से लेकर कर्नाटक और तेलंगाना से लेकर तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश तक ये पार्टियां पैर जमाने की कोशिश कर रही हैं। बीजेपी तो केंद्र शासित प्रदेश पुडुचेरी और कर्नाटक में आ, कुछ सियासी आधार भी हासिल कर चुकी है, वहां फिलहाल वो सरकार में है। हैदराबाद के स्थानीय निकाय चुनाव में बीजेपी ने बड़ी जीत हासिल की। जब हिंदी भाषी पार्टी यहां तक आ गई है तो दक्षिण के बचे हिस्सों में भी उसको पहुंचने से रोकना आसान नहीं होगा।
कांग्रेस भी आजकल साउथ में एक बार फिर से पैर जमाने की कोशिश कर रही है। आप जानते ही हैं, राहुल गांधी केरल के वायनाड से सांसद बने हैं। लगता है कि कांग्रेस और बीजेपी के इसी प्रयास के कारण साउथ में हिंदी विरोधी माहौल बनाने की कोशिश एक बार फिर की जा रही है। एक समय था जब साउथ के नेता उनको गुलाम बनाने वाले अंग्रेजों की अंग्रेजी बोलने को तैयार थे, पर हिंदी से दूर रहना चाहते थे। जानते थे हिंदी भाषी राजनीतिक दलों को एंट्री मिली तो राज्य में उनकी मोनोपॉली नहीं चलेगी, उनका परिवारवाद भी साफ हो जाएगा। अब यह अलग बात है कि कभी कांग्रेस ने इस तरह की राजनीति का विरोध नहीं किया था। खैर, फिल्म में एक डायलॉग के जरिए हिंदी के प्रति एक बार फिर नफरत को उभारने की कोशिश की गई है और जो लोग इसको मासूम गलती समझ रहे हैं उनको ध्यान देना चाहिए कि jai bhim film तेलुगु में भी रिलीज हुई है और उसमें भी यह डायलॉग तेलुगु में बात करने को कहता है, और जब ये तमिल भाषा में चलती है तो तमिल बोलने कहा जाता है। यानी दोनों ही राज्यों की जनता को हिंदी का विरोध दिखेगा। अब prakash raj अच्छे एक्टर तो हैं ही, पर उनका राजनीतिक रुझान भी अक्सर दिखता है। ये डायलॉग उनकी रुझान को शूट करता है। यही वजह है कि prakash raj भी कुछ ट्विटर यूजर के निशाने पर आ गए हैं। आपको याद होगा कि 2019 में हिंदी दिवस पर वर्तमान गृह मंत्री अमित शाह द्वारा किए गए एक ट्वीट के बाद तमिलनाडु में हिंदी भाषा के खिलाफ बड़ा आंदोलन खड़ा करने का प्रयास हुआ था। हिंदी में लिखे साइन बोर्ड पर कालिख पोती गई थी। अमित शाह ने एक देश एक भाषा की बात की थी। तब फिल्म अभिनेता रजनीकांत ने यहां तक कह दिया था कि दक्षिण भारत में हिंदी को कोई नहीं अपनाएगा। अब ये अलग बात है कि रजनीकांत को हिंदी भाषी लोग अपनाते हैं और दादा साहब फाल्के जैसा बड़ा पुरस्कार भी इसी कारण मिलता है। आज देश जानता है कि साउथ में कैसे परिस्थितियां बदल रही हैं। लाखों युवाओं को देश के बाकी हिस्से से काट कर रखने के कारण उनके, उनको दूसरे राज्यों में जाकर रोजगार करने का मौका ही नहीं मिला, वे पिछड़ते ही रह गए। अब सोशल मीडिया के युग में साउथ के युवा समझ रहे हैं कि उनको आगे बढ़ना है तो साउथ से निकलकर भारत के बाकी हिस्सों में जाना ही होगा और इसके लिए उनको हिंदी का साथ जरूरी है। साउथ में आज हिंदी सीखने वालों की संख्या दिन प्रतिदिन बढ़ रही है। राजनीति इसको हिंदी को थोपना समझती है। बहरहाल राजनीति करने वाले राजनीति करते रहेंगे और डायलॉग आते जाते रहेंगे। उम्मीद है साउथ की जनता देश के 80% हिस्से में बोली जाने वाली हिंदी को अपनाने के लिए आगे बढ़ेगी और राजनीति करने वालों के मंसूबों को नाकाम करेगी। फिलहाल इस चर्चा को यहीं विराम देते हैं। आगे फिर किसी मुद्दे पर बात करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।